Hello viewers, सर्दियों का मौसम आ गया है। सर्दियों का मौसम मतलब सब्जियों का मौसम। इन सब्जियों में एक ख़ास सब्जी होती है patta gobhi, जिसकी आज मैं रेसिपी बनाने वाली हूँ। तो क्या बना रही हूँ patta gobhi से, देखिए मैं बनाना शुरू करती हूँ।
patta gobhi ki sabji बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम patta gobhi, दो आलू, एक टमाटर, एक प्याज और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया हुआ है। इसका इस्तेमाल करके मैं patta gobhi ki sabji बनाऊंगी। patta gobhi को मोटा मोटा काट लेंगे, बारीक नहीं करेंगे। अपने हिसाब से आप कैसे भी कटिंग कर सकते हैं। और एक टमाटर को मैंने बारीक कर लिया है, एक प्याज को भी मैंने बारीक कर लिया हुआ है। बारीक चॉप कर लेंगे प्याज टमाटर को इस तरह से। अब कुकर में patta gobhi धो करके डालेंगे और आलू को भी चॉप करके डालेंगे और एक चम्मच छोटी चम्मच से नमक डालेंगे और आधा कप पानी डाल करके, ताकि नमक नीचे तक चला जाए। कुकर के ढक्कन लगा करके एक सीटी आने तक तो पकाएंगे, ज़्यादा देर नहीं पकाना हमें। और हाई फ्लेम को हाई रखेंगे। कुकर को दूसरी तरफ शिफ्ट करके इधर कढ़ाई चढ़ाएंगे और इस मसाला तैयार कर लेंगे। सरसों तेल डालेंगे लगभग तीन चम्मच मस्टर्ड ऑयल, आप किसी भी कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें एक लाल मिर्च को डालेंगे, दो तेज़पत्ते डालेंगे और आधा चम्मच जीरा डालेंगे। तड़का लगाएंगे इसका और सबको चटकने देंगे। फ्लेम को एकदम लो टू मीडियम ही रखेंगे। अब प्याज को इसके डा, अंदर डालेंगे और अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक प्याज को भून करके तैयार करेंगे। और जब तक हमारा प्याज भून रहा है, हम अदरक को भी कूट करके तैयार कर लेंगे। आप ग्रेट भी कर सकते हैं, कद्दूकस कर सकते हैं। प्याज को मिक्स करते हुए गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। अब चॉप किया और टमाटर में अदरक डालेंगे, एक चम्मच लहसुन का पेस्ट डालेंगे, तीन चम्मच नमक डालेंगे छोटी चम्मच से, एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे छोटी चम्मच, दो चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे छोटी चम्मच से, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे और आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। आधा कप पानी डाल करके मसाला को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि अच्छे से फूल जाए मसाला हमारा, अपना फ्लेवर को छोड़ दे पानी के अंदर। आप देख सकते हैं प्याज गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसके अंदर मिक्स किया हुआ मसाला को डाल लेंगे।
हम मसाला को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक्कन लगा करके लगभग पाँच मिनट पकाएँगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। कुकर में सीटी आने वाला है, एक सीटी आने के बाद बंद कर देंगे, गैस ऑफ़ कर देंगे। मसाला पकते हुए लगभग तीन मिनट हो गया, खोल के देख लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बढ़िया से चारों तरफ़ से मिक्स कर लेंगे दबा दबा करके और फिर से ढक्कन लगा करके दो मिनट और इसे पकाएँगे। ढक्कन लगाकर जब तक हमारा मसाला पक रहा है तब तक धनिया पत्ता को चॉप करके बारीक रख लेंगे। मसाला पकते हुए दो मिनट हो गया, खोल के देख लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए, मैश करते हुए मसाला को भून करके तैयार कर लेंगे तेल छोड़ने तक। देख सकते हैं मसाला हमारा भून गया है, तेल छोड़ दिया है मसाला ने। अब मसाला बिल्कुल रेडी हो गया है, तैयार हो गया है। अब कुकर को खोलेंगे और आलू को दबा करके देखेंगे आलू हमारा पका है या नहीं, क्योंकि हमने हाई फ्लेम पे एक ही सीटी लगाया हुआ है। तो आप देख सकते हैं आलू बिल्कुल आसानी से मैश हो रहा है, अच्छे से ही पक गया है। अब इसको और मसाला के अंदर ऐड करेंगे, डालेंगे पत्ता गोभी और आलू को और आधा कप पानी डाल करके अच्छे से मिक्स करेंगे। बढ़िया से अच्छे से मिक्स करके तीन मिनट के लिए इसे पकाएँगे ढक्कन लगा करके। सब्ज़ी पकते हुए तीन मिनट हो गया, खोल के देख लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्ज़ी हमारा बिल्कुल बन करके रेडी हो गया है। अब इसके अंदर गरम मसाला के जगह पर मैं सीक्रेट इंग्रेडिएंट डाल रही हूँ, मैगी मसाला। यकीन मानिए इस मसाला को डालने से पत्ता गोभी के जो स्वाद है बिल्कुल डिफरेंट होगा और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। बिल्कुल अलग तरह का आपको फ्लेवर मिलेगा सब्ज़ी में। मैगी मसाला को अच्छे से मिक्स करके दो मिनट ढक्कन लगा करके इसे पकाएँगे ताकि जो मसाला का, मैगी मसाला का फ्लेवर है वो सब्ज़ी में अच्छे से मिक्स हो जाए। दो मिनट हो गया है, खोल के अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्ज़ी हमारा बन करके अब बिल्कुल रेडी हो गया है। अब इसमें थोड़ा हरा धनिया डालेंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। लीजिए हमारा सब्ज़ी बन करके बिल्कुल रेडी है। अब निकालने के लिए गैस को ऑफ़ करेंगे और सब्ज़ी को निकाल लेंगे। वाह, कितना अच्छा सब्ज़ी बन करके तैयार हुआ है।